आपकी समस्या कुछ भी क्यों न हो यदि आप किसी अच्छे आयरुवेदिक वैदि से मिलने जाएं तो उनका सबसे पहले सवाल ये होता है कि आपका पेट ठीक है या नहीं समय पर शौच खुलकर आता है या नहीं फिर जाकर के वे किसी अगले मुद्धे पर बाते करते हैं दोस्तों आज के इस भाग दोर भरी जिंदगी में आदमी को इतना फुरसत ही कहां जो अपने बारे में समय निकाल कर सोच भी सके थोड़ी परेशानी हुई कि तुरण दवाई खाली पर याद रहना इससे आप तुरण छुटकारा तो पास सकते हो परन्तों यह आपका स्थाई समाधान नहीं होगा कहा जाता है कि पेट ही हमारे रोग और आरोग्य का केंद्र बिंदू होता है यदि एक बार भी हमारा पेट लंबे दिनों तक खराब रहता गया और हम उसकी तरप ध्यान भी न दिये तो कोई न कोई छोटी मोटी बीमारियां जरूर आघेरेंगी आप कुछ भी करो पर यदि आपका पेट गरबर है तो आपको किसी भी कारिय में रूची नहीं होगी वह मन भारी भारी साब बना रहेगा दोस्तों इसलिए आप कुछ भी करो या ना करो बस केवल अपने पेट को हमेशा ठीक रखने का कोशिश किया करो आजम उन गलतियों के बारे में आपको बताने जा रहे हैं जो लोग अक्सर किया करते हैं वह उनके तरफ कभी ध्यान भी नहीं देते जिसके कारण पेट हमेशा गरबर रहता है तो चलिए आगे जानते हैं इन कारणों के बारे में दोस्तों पेट एक दिन में गरबर नहीं होता नहीं एक दिन में पूरी तरीके से ठीक भी हो जाता है आज मैं आपको उन कारणों के बारे में बताने जा रहा हूँ जो पेट में गरबरियां होने के मुख्य कारण होते हैं सही समय पर न उठना दोस्तों अक्सर कबश की शिकायत उन लोगों में ज्यातातर देखी जाती है जो शुड़ी उदय होने के काफी दिर तक सोई रहते हैं इसलिए ब्राह्म मोर्त में उठने की महिमा शास्त्रों में बताई गई है क्योंकि आयरवेट के अनुसार कफ का प्रकोप घट जाता है और पित्त का प्रकोप अधिक हो जाता है जिसके कारण अक्सर कबश और पेट में गर्मी होने की शिकायत देखी जाती है जिससे आज कल बहुत सारी लोग पीरीत रहते हैं कारण नमर दुसरा कम पानी का प्रियोग करना हमारे पाचन तंदर को मजबूत और सक्रिय बनाने रहने के लिए पानी अत्यंत अनिवारी होता है प्रन्तु अक्सर देखा जाता है कि लापरवाही के कारण या तो पानी कम ही पीते हैं या अधिक पी जाते हैं दोनु ही स्थिती खराब होती है इसलिए आपको संतुलन बना करके कम से कम दिन भर में चार से पांच लीटर पानी का प्रियोग करना है कारण नमर तीसरा खाने के साथ पानी का प्रियोग करना खाना देर से हज़र्म होता है और पेट में गरबरियां शुरू हो जाती है इसलिए आपको अगर खाना खाते वक्त प्यास लगती हो तो खाना खाने के आधे गंटे पहले और खाना खाने के एक से आधे गंटे बाद पानी का प्रियोग करना चाहिए इससे पेट में होने वा रात्री में ज़्यादा खाना खाने से बचें जितना हो सके अपनी अनुसार हलका भोजन ही करें इससे बेट में होने वाली गरवर्यों से आप आसानी से बच पाऊगे काणन नमर पाजवाँ जल्दी जल्दी खाना खाना कहा जाता है कि खाने के हर गरास को कम से कम 32 बार चबाना चाहिए ताकि खाने का टुकरा लार में मिरकर अच्छे से बच जाए और अब सबसे आखरी बात मांसिक चिंता मनोवे ज्यानिकों का कहना है कि मन खराब तो पेट खराब और पेट खराब तो मन खराब इसलिए मन में चिंता क्रोध आदी हो तो उस समय भोजन नहीं करना चाहिए इससे पेट में होने वाली गरबडियों की संभावनाएं अधिक बर जाती है इसलिए मन को हमेशा खुश रखने का कोशिश करना चाहिए और अगर मन खुश रहने लगा तो शरीर आटोमेटिक श साथ तब तक आप बने रहें मेरे साथ धन्यवाद